नहीं हुआ है अभी तान्या का मिशन खत्म तान्या अभ भी एक बड़े सच की तलाश में है तान्या ढून रही है वो शक्स जो की अभ भी तेजों के पीछे पड़ा हुआ है तान्या एक सीक्रेट मिशन पर अब भी जुटी हुई है जी हाँ बिलकुल सही सुन रहे हैं सीरियल उडारिया के रीसेंट ट्रैक में आपने देखा ही होगा कि किस तरह से जैसमीन का पैर फिसल जाता है और वो पहुँच जाती है अस्पताल और वो बातों ही बातों में तान्या को कह देती है एक इतनी बड़ी बात जिसे सुनकर तान्या फिर से चोकनी हो जाती है और वो समझ जाती है कि दाल में कुछ न कुछ काला जरूर है दरसल जैसमीन ने कहा है तान्या को को वो इस बच्चे को कुछ भी ना होने दे क्योंकि ये बच्चा ही एक मात्र जरिया है जो की फतह को उसकी जिन्दगी में वापस लेकर आएगा वो किसी भी कीमत पर अपने हाथों से फतह को नहीं जाने देना चाहती बार बार जैसमीन इसी बात को दोहराती हुई नजर आएगी और अब इसी बात पर तान्या के शक की सुई भी अटक चुकी है और वो मन ही मन ये सोचने लगी है कि इस क्रिटिकल कंडीशन में भी जैसमीन को अपने बच्चे की फिक्र ना होकर बलकि इस बात की फिक्र है कि कहीं फतर के साथ उसका रिष्टा ना तूट जाए अगर इस बच्चे को कुछ हो गया तो अब तान्या इस मिशन पर लग गई है कि वो जैसमीन का पूरा सच जान कर रहेगी कि कहीं वो जैसमीन का साथ देकर जैसमीन की मदद करके कुछ गलत तो नहीं कर रही है वेलागे क्या कुछ होता है सीरियल की कहानी में नया इसका पता सीरियल के आने वाले एपिसोड से चलेगा टीवी टाउन से जोड़ी लेटिस्ट खबरों के लिए हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें तक आप तक पहुचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट